नमस्कार सभी को, मेरा नाम अनुज है। I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई ढंग से कर रहे होंगे। तो बेटा ये सेशन है आपका ग्रामर का। मैंने आपको बताया था कि मैं यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चन रोज के रोज लेकर आया करूँगा और ये आपका टिल एग्जामिनेशन कंटिन्यू रहेगा और इन 10 क्वेश्चन में हम सारे एग्जाम ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट जो है डिस्कस यहाँ पर हम करने वाले हैं, ठीक है। तो जितने कॉन्सेप्ट, इन्हीं कॉन्सेप्ट से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और एक चीज़ मैं यहाँ पर बता दूँ बेटा, वीडियोज़ का जो नोटिफिकेशन है वो नहीं जाता है, यानी कि कुछ ऐसा यूट्यूब में प्रॉब्लम आ रखी है जिससे नोटिफिकेशन नहीं जाता है। तो आप क्या करिए कि आप यूट्यूब पर चैनल पर आकर विजिट करते रहिए, आपको वहाँ पर वीडियो ज़रूर मिलेगा, क्योंकि हम बिल्कुल प्रतिबद्ध हैं आपको पढ़ाने के लिए। रोज़ आपको यहाँ पर कंटिन्यूटी में वीडियो मिलने वाला है, ठीक है। तो आप चैनल पर आकर विजिट करते रहिए ताकि आपको पता लग सके कि वीडियो आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है हमारा। क्वेश्चन है, if I leave now I will not be able to return back before nine P M. अच्छा एक चीज़ और बेटा, मैंने आपको वोकैब का जो डोज है, वोकैब सेशन मैंने आपको आपको वीडियो मिल गया होगा उसका वोकैब वाला, कल आपको उसका वीडियो मिला होगा, ठीक है। ये वोकैब वाला वीडियो में उसमें हम मैं बता रहा हूँ कि हम उसमें 500 वोकैबुलरी कवर करने वाले हैं। 500 वोकैबुलरी जो नंबर से होंगे वो हमारी थ्री हंड्रेड होंगे, लेकिन उसमें मैं आपको साथ के साथ 200 वोकैबुलरी उसमें ऑप्शंस होंगे उन्हें लगा के पूरी टोटल हम 500 वोकैबुलरी उसमें कवर करेंगे, जो कि पूरी एग्जाम ओरिएंटेड होंगे। यानी वोकैब हमारी बिल्कुल ये कोशिश रहेगी कि वहीं से आपकी वोकैबुलरी फंसे, ठीक है। वोकैब का सेशन चल रहा है, फिर दूसरा पीटीएस का सेशन भी आपको चला रखा है मैंने। पीटीएस के सेशन में आपको क्या मिलता है, उसमें आपको 20 क्वेश्चन मिलता है, नहीं वो आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट की तरह मैंने लगा रखा है, उसमें यहाँ पे आपकी क्या हो जाती है, प्रैक्टिस हो जाती है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है। If I leave now I will not be able to return back before nine P M. तो सब सब सभी को पता होगा कि रिटर्न के साथ हम कभी भी क्या यूज नहीं करते हैं, इसके साथ बैक हम यूज नहीं करते हैं, ये सुपर प्लस होता है, ठीक है। रिटर्न के साथ कभी भी बैक यूज नहीं करते हैं। अच्छा, ऐसे ही रिपीट के साथ आप अगेन यूज नहीं करेंगे, क्या यूज नहीं करेंगे, रिपीट के साथ आप अगेन यूज नहीं करेंगे, इसके साथ आपका क्या यूज नहीं होगा, अगेन यूज नहीं होगा, ठीक है। और दूसरी चीज मैं आपको बता दूं, रिपीट है ये, ठीक है, मैंने शॉर्ट में लिख दिया। और दूसरी चीज, एंटर के साथ कभी भी इनटू यूज नहीं होता है, ठीक है, एंटर के साथ इनटू यूज नहीं होता है, तो इसके साथ कभी भी इनटू यूज मत करना। रिटर्न के साथ बैक नहीं यूज होता है, रिपीट के साथ अगेन यूज नहीं होता और एंटर के साथ इनटू आप यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो आप सभी को समझ में आ गया होगा, इस इसमें आपका सी ऑप्शन में क्या हो जाएगा, एरर हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, I have not seen him since twenty years and so I can not say the certainty whether he is live और डेड। बेटा एक, एक चीज यहाँ पर देखने वाली, आप सभी को पता होगा अगर आपने टेंथ चैप्टर पढ़ा है तो हमेशा जो आपका जो आपका क्या है, point of pre sorry period of time जो होता है आपका, पीरियड ऑफ टाइम जो होता है उसके लिए आप क्या यूज करते हैं, उसके लिए बेटा आप क्या यूज करते हैं, उसके लिए आप फोर यूज करते हैं, ना कि सिंस यूज करते हैं। पीरियड ऑफ टाइम के लिए क्या यूज होता है, इसके लिए फोर यूज होता है। तो यहाँ पर सिंस यूज कर रखा है, जबकि ट्वेंटी ईयर क्या है, ये पीरियड ऑफ टाइम है, तो यहाँ पर क्या यूज होगा, फोर यूज होगा। क्या यूज होगा यहाँ पर, फोर यूज होगा। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर फिर सिंस किसके लिए यूज करते हैं, तो बेटा सिंस आपका यूज होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। किस पॉइंट किसके लिए यूज होता है, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। किसके लिए यूज होता है, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए।
अच्छा मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि सिंस किस कि, किन के साथ यूज हो सकता है। जैसे कि आप कह सकते हैं एक तरीके से आ, आप ईयर के साथ उसे यूज करते हैं, जैसे सिंस 2005, क्या कह सकते हैं आप, सिंस, मैं एक बार इसे रफ कर देता हूँ, सिंस 2005, ठीक है, इस तरीके से यूज करते कर सकते हैं। या since Monday, since five o'clock, यानी जितने भी आपके क्या होंगे, आपके पॉइंट ऑफ टाइम होंगे, उसके साथ आप क्या यूज करेंगे, उसके साथ आप बेटा सिंस यूज करेंगे, ना कि फोर यूज करेंगे। तो इसी तरह एग्जामिनर थोड़ा गड़बड़ करके देता है, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा किसमें, ए ऑप्शन में हमारा एरर हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, since the trip home was expensive I did not went home during the holidays. तो यहाँ पर आपको एरर बताना है, तो एरर कौन से पार्ट में हो जाएगा बेटा, एरर हो जाएगा आपका सी पार्ट में। क्यों? क्योंकि देखिए आप सभी को पता होगा कि जो टेंस है कौन सा टेंस है, ये आपका पास्ट इंडेफिनिट है, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट है। और पास्ट इंडेफिनिट में बेटा जब हम नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो क्या होता है हमारा, did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म हम यूज करते हैं, ना कि वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज करते हैं। तो वेंट क्या है, वेंट हमारी वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो इस वेंट की जगह हमें क्या यूज करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर गो यूज करना पड़ेगा, क्योंकि आप सभी को पता होगा क्या होता है, गो फर्स्ट फॉर्म होती है, वेंट सेकंड फॉर्म होती है और गोन थर्ड फॉर्म होती है, गो वेंट गोन, है ना। तो आपको ये फर्स्ट फॉर्म वहां पर यूज करनी पड़ेगी। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन भी आपका एरर से ही रिलेटेड होगा। यहाँ पर 10 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका एरर से ही रिलेटेड, क्या क्वेश्चन है पढ़ लेते हैं। Last night I dream I was a sheikh on the 169th floor of Burj Khalifa. क्या बात है, आप भी देखते हैं सपने? बिल्कुल देखने चाहिए, सपने देखने में क्या जा रहा है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहली चीज लास्ट नाइट यहाँ पर आ रहा है, जो कि क्या डिनोट करता है, जो कि डिनोट करता है कि सेंटेंस को किस में होना चाहिए, सेंटेंस को आपका पास्ट, पास्ट इंडेफिनिट में आपका सेंटेंस होना चाहिए, ठीक है। और पास्ट इंडेफिनिट में क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म हम यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ के यहाँ पर ड्रीम आ रहा है, ड्रीम की सेकंड फॉर्म क्या होती है, ड्रीम्ड होती है। तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हमें ड्रीम्ड करना पड़ेगा। Last night I dreamed I was a sheikh on the 169th floor of Burj Khalifa, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ड्रीम्ड हो जाएगा। तो हमारा ए ऑप्शन में क्या हो जाएगा, एरर हो जाएगा। अच्छा, अगर आपसे आपको सेंटेंस में यस्टरडे दिखाई दे, बहुत से बार ऐसा एरर आता है, यस्टरडे दिखाई दे, तो उस सेंट, उस कंडीशन में भी आपका जो है सेंटेंस किस में होगा, वो भी आपका पास्ट इंडेफिनिट में ही बनेगा। किसमें बनेगा, पास्ट इंडेफिनिट में बनेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, I ate nothing since morning. I ate nothing since morning, यहाँ पर ये एरर है, सभी को पता है, मैंने बताया था। देखिए अगर जो फोर और सिंस, ठीक है, फोर और सिंस, इनके साथ अगर कभी भी आप टाइम यूज हो, ठीक है, इनके साथ अगर कभी भी टाइम यूज हो तो ध्यान रखना हमारा सेंटेंस हमेशा कौन से टेंस में होगा, ये हमेशा परफेक्ट में बनेगा, ठीक है, हमेशा किसमें बनेगा, परफेक्ट में बनेगा बेटा। और वो कोई भी परफेक्ट का फॉर्म हो सकता है, पास्ट भी हो सकता है आपका, प्रेजेंट भी हो सकता है, फ्यूचर भी हो सकता है, लेकिन होगा आपका परफेक्ट या फिर परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है, परफेक्ट होगा या फिर परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। तो आपका ये वाला सेंटेंस किसमें बना हुआ, आई एट, ये किसमें बना रखा है एग्जामिनर ने, इसमें ये बनाया है आपका पास्ट इंडेफिनिट में, जो कि आपका गलत है। तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर करना पड़ेगा आपको I had eaten nothing since morning. Eaten क्यों, ईट एट ईटन होती है वर्ब की जो हमारी फॉर्म जो चलती है, तो ईटन हमारी थर्ड फॉर्म होती है, और हैज और हैड के साथ क्या है आपका वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज होती है, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन किस चीज से रिलेटेड है, एरर से ही है। Each one of them has have his share of joy and sorrow. अब देखिए यहाँ पर समझने वाली चीज क्या है, आप सभी को पता होगा कि जो हमारी हैज और हैज ये तीन चीज होती हैं, हैज, हैव और हैड, ठीक है, हैज, हैव और हैड। तो मैं आपको बता दूं कि बेटा ये जो ये एक तो आप इसे हेल्पिंग वर्ब की तरह भी यूज करते हैं, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब की तरह भी आप इन्हें यूज करते हैं, लेकिन इनका यूज बेटा आपका मेन वर्ब की तरह भी होता है, यानी कि जो मेन वर्ब कैसी होती है, बेसिकली मेन वर्ब वो होती है जिनके अंदर एक्शन होता है, तो इनका यूज हम मेन वर्ब की तरह भी करते हैं। तो मेन वर्ब की तरह इनकी फॉर्म कैसे चलती है, इनकी मेन वर्ब की तरह फॉर्म होती है हैज या हैव आपकी होती है फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद आपकी सेकंड फॉर्म होती है हैड, और थर्ड फॉर्म भी आपकी होती है हैड, ठीक है, और फोर्थ फॉर्म होती है आपकी हैविंग। ये आपकी फॉर्म चलती है जब have, has, has या हैव को हम किसमें यूज करते हैं, हम इसे एज ए मेन वर्ब हम यूज करते हैं। तो ये तो आपकी हो जाएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये आपकी हो जाएगी वर्ब की सेकंड फॉर्म, और ये हो जाएगी आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म, और ये हो जाएगी वर्ब की, वर्ब की फोर्थ फॉर्म, ठीक है। जब हम इन्हें मेन वर्ब की तरह हम यूज करते हैं तो अब यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर मेन वर्ब की तरह भी यूज कर रहा है इसे और हेल्पिंग वर्ब की तरह भी यूज कर रहा है। तो ईच वन ऑफ देम, आप सभी को पता होगा ईच वन ऑफ देम के साथ हम क्या यूज करते हैं, इसके साथ हम हमेशा सिंगुलर वर्ब हम यूज करते हैं। तो सिंगुलर वर्ब आपकी हो गई हैज, तो हमें पता लग गया कि आपका कैसे यूज हो रहा है, ये आपका हेल्पिंग वर्ब की तरह हम इसे यूज कर रहे हैं। तो आप सभी को पता होगा हैज के साथ कौन सी, हैज या हैव के साथ हम कौन सी फॉर्म यूज करते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म हम यूज करते हैं। तो आप सभी को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर हैव नहीं होगा बेटा, यहाँ पर हैड होगा। क्यों होगा, क्योंकि बेटा हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या है, हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म हैड है, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस क्या हो जाएगा हमारा, पूरा सेंटेंस हो जाएगा each one of them has had his share of joy and sorrow, ठीक है। I hope समझ गए होंगे इस क्वेश्चन को आराम से। लिख लीजिएगा, अगर कोई भी चीज समझ में नहीं आती उसे साथ के साथ आप लिख लीजिएगा, ठीक है।
क्वेश्चन क्या है अब हमारा, क्वेश्चन है seventh question, it is time we should have done something useful. अब मैं बता दूं, लास्ट टाइम मैंने पीटीएस में भी ऐसा क्वेश्चन दिया था और उसमें भी ये कॉन्सेप्ट था, फिर दोबारा समझा देता हूं कि बेटा इट इज टाइम हो या फिर इट इज हाई टाइम हो, क्या हो, इट इज हाई टाइम अगर हो तो इस कंडीशन में क्या होता है आपका बेटा, it is time, it is high time, इनके साथ हम कौन सा टेंस यूज करते हैं, इनके साथ हमारी दो कंडीशन यूज कर, होती हैं। या तो आप इसके साथ पास्ट इंडेफिनिट यूज कर लीजिए, क्या, या तो आप इसके साथ पास्ट इंडेफिनिट यूज कर लीजिए, या फिर आप इसके साथ इन्फिनिटिव यूज कर लीजिए, यानी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आप इसके साथ यूज कर लीजिए। दोनों कंडीशन यूजफुल होते हैं। मेनली क्या है, इसे यूज करता है या फिर ये अगर आप इंप्रूवमेंट में क्वेश्चन मिलेगा तो आपको यही दिया जाएगा। वैसे जो ये भी है ये भी एप्लीकेबल है और अकॉर्डिंग टू ग्रामर बिल्कुल सही है। चलिए देख लेते हैं तो क्या है, इट इज टाइम तो वी शुड नहीं होगा, इस यहाँ पर क्या हो जाएगा, it is time we had done something useful. तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसकी जगह हमें क्या करना पड़ेगा, we had करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हैड हमारी वर्ब की सेकंड फॉर्म, मैंने पीछे भी आपको बताया, यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज हो जाएगी। सॉरी हैड यूज नहीं होगा, सॉरी फॉर माय मिस्टेक, यहाँ पर होगा did, we did, we did something useful. ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पर पूरा सेंटेंस हो जाएगा हमारा, it is time we did, we did, क्योंकि हमें हमारे यहाँ पर मेन वर्ब क्या है, हमारी मेन वर्ब है यहाँ पर डू, और डू की फॉर्म क्या होती है, डू, डिड और डन, डू, डिड और डन। और आप सभी को पता होगा कि पास्ट इंडेफिनिट में क्या हमारी वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है, तो हमारा डिड हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर, वी डिड समथिंग यूजफुल. अच्छा, इस सेंटेंस को अगर हम इसमें इन्फिनेटिव यूज करते तो क्या होता, it is time to do something useful. अगर मैं कहूं कि यहाँ पर देखो दो कंडीशन यहाँ पर एप्लीकेबल हो सकती है, मैं सीधा सीधा लिख देता हूँ, इसे हम काटेंगे और इसे काट के यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर दो चीज हम कर सकते हैं, या तो बेटा आप डिड कर दो, वी डिड, या फिर या फिर कर दो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी डू। ठीक है, तो सेंटेंस दो तरीके से पढ़ा जा सकता है, it is time we did something useful या फिर it is time we to do something useful. दोनों ही कंडीशन आपकी क्या होंगे, राइट हो जाएंगे। ठीक है, समझ गए होंगे। ये कंडीशन किसके साथ एप्लीकेबल होते हैं, it is time, it is high time, it is good time, इस तरीके से आपको ये दिया जाता है स्टार्टिंग में। और क्या है कि कंफ्यूजन मेन क्या होती है कि इट इज टाइम, इसमें लगता है कि सर, सर सेंटेंस तो आपका क्या है, प्रेजेंट में है, तो क्या है पास्ट में क्यों बन रहा है, तो बेटा ये रूल है, ये एप्लीकेबल इसी तरीके से होता है। ठीक है, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला question, neither of them are going to attend the party on tenth October. अब नाइदर ऑफ देम क्या है आप सभी को पता होगा, नाइदर ऑफ देम के, नाइदर ऑफ के साथ क्या यूज होता है, नाइदर ऑफ के साथ हमेशा नाउन जो है प्लूरल यूज होता है। ठीक है, क्या यूज होता है, नाउन इसके साथ प्लूरल यूज होता है, और इसके साथ वर्ब कैसी यूज होती है, वर्ब इसके साथ बेटा सिंगुलर यूज होती है। ठीक है, नाउन आपका क्या हो जाएगा, ये हो गई वर्ब आपकी, ये हो जाएगी आपकी नाउन। नाउन आपका प्लूरल यूज होता है और वर्ब कैसी होती है, सिंगुलर यूज होती है। नाउन या प्रोनाउन हम दोनों कह सकते हैं। ठीक है, नाउन और प्रोनाउन। अब देखिए यहाँ पर देख लेते हैं, चलिए नाइदर ऑफ, नाइदर ऑफ हो गया, उसके बाद देम, ये क्या है हमारा प्रोनाउन है। ठीक है, तो कैसा है, प्लूरल है। उसके बाद यहाँ यूज क्या किया है इसने, आर गोइंग, तो बेटा जो कि गलत है, आर गोइंग हम यूज नहीं करेंगे क्योंकि इसके साथ हमें क्या यूज करना होता है, सिंगुलर वर्ब यूज करनी होती है, तो क्या हो जाएगा, इज गोइंग हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, is going.
चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला है हमारा, he walked five miles which are really a great distance for a man like him who is not only old but also ill. अब देखिए आपको मैं समझा देता हूं एक चीज कि आप कभी भी किसी भी डिस्टेंस को आप लेंगे, अगर आप किसी डिस्टेंस की बात करते हैं, डिस्टेंस की या फिर टाइम की, ठीक है, डिस्टेंस की या फिर टाइम की या फिर कोई मेजरमेंट वाली जो चीजें होती हैं, मीटर वगैरह होती है, तो उस इस कंडीशन में क्या है आपका बेटा, इस कंडीशन में आप इन्हें सिंगुलर कंसिडर करते हैं। इन्हें क्या कंसिडर करते हैं हम, सिंगुलर कंसिडर करते हैं, यानी इन्हें सिंगुलर सब्जेक्ट मान के हम चलते हैं। और जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो वर्ब भी हमारी कैसी होगी, वर्ब भी हमारी कैसी होगी बेटा, सिंगुलर ही होगी। वर्ब भी हमारी कैसी यूज होगी, सिंगुलर वर्ब ही यूज होगी, ठीक है। तो क्या होगा अब यहाँ पर समझिए, आपको समझने वाली चीज है, ही वॉक्ड फाइव मील्स। अब यहाँ पर विच क्या है, विच, विच बेटा एंटीसीडेंट है, क्या है ये आपका एंटीसीडेंट है। और इसके बाद जो वर्ब आएगी, ये वाली जो वर्ब है वो इससे पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार आ रही है, यानी कि फाइव माइल्स के अनुसार यहाँ पर वर्ब आएगी। किसके अनुसार आएगी, फाइव माइल्स के अनुसार। तो क्या फाइव माइल्स मैंने बताया आपको कि डिस्टेंस इसे क्या, ऐसे डिस्टेंस वाले जो सब्जेक्ट होते हैं उन्हें हम क्या कंसीडर करते हैं, सिंगुलर हम कंसीडर करते हैं। तो इनके साथ वर्ब भी क्या आएगी बेटा, सिंगुलर ही आएगी। तो which are नहीं होगा, क्या होगा यहाँ पर, which is, क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा, which is हो जाएगा, ठीक है, which is हो जाएगा। तो इसलिए एरर हो जाएगा हमारा ए पार्ट में। ध्यान रखिएगा डिस्टेंस को हम क्या मानते हैं, डिस्टेंस और टाइम वगैरह को हम क्या सिंगुलर सब्जेक्ट मानकर चलते हैं। और ये चीज भी आपको यहाँ पर सीखने वाली है कि क्या होता है कि इस कंडीशन में अगर आपको बीच में एंटीसीडेंट दे दिया जाए, क्या हो सकता है, हु हो सकता है, वो हुम, हुम तो नहीं होगा, हुम तो ऑब्जेक्ट लेता है हमेशा, विच हो सकता है, ठीक है, दैट हो सकता है, कोई भी आपको एंटीसीडेंट यहाँ पर मिल सकता है। और इस कंडीशन में अगर आपको ऐसे दिए जाएं और या फिर इसके बाद जो आपको जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो किसके अनुसार आएगी, इससे पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से ये पेयर बनता है। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा। अगला क्वेश्चन, हमारे दो क्वेश्चन बचे हैं आज के सेशन के। अगला क्वेश्चन है बेटा, अच्छा लास्ट क्वेश्चन है, नाइन था, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, देख लेते हैं। Either my colleague or a peon are coming home with the material today. तो समझिए एक चीज को कि आइदर के साथ क्या यूज होता है सभी को पता है बेटा, आइदर के साथ हम और यूज करते हैं। दूसरी चीज इसके साथ क्या कंडीशन यूज होती है कि इसमें जो हमारी वर्ब जो आती है वो हमेशा पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार आती है। किसके अनुसार आती है, पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार। जैसे तो यहाँ पर जो आर जो वर्ब आएगी ये किसके अनुसार आएगी, पियोन के अनुसार आएगी। तो पियोन क्या है हमारा, सिंगुलर है, तो सीधी सी बात है यहाँ पर आर यूज नहीं होगा, यहाँ पर क्या यूज होगा, यहाँ पर is use करेंगे हम। क्या यूज करेंगे, is use करेंगे, क्योंकि ए पियोन हमारा कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है। अच्छा, कुछ हमारे ऐसी चीज, ऐसे मतलब हमारे एडवर्ब होते हैं जिन जिनमें क्या कंडीशन होती है कि आपको जो वर्ब यूज होती है वो पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार है। तो ऐसे क्वेश्चन हम आगे करेंगे। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल चलिए लिख के बता देता हूँ। जैसे मैं क्या कहूँ कि अनुज, अपना ही नाम से लिख के बता देता हूँ, Anuj and not, Anuj and not his students, Anuj and not his students are going to London, ठीक है। Anuj and not his students are going to London. तो बेटा ये क्या है, इस कंडीशन में क्या है, एंड नोट क्या है हमारा, एंड नोट के इस वाली कंडीशन में हमारी जो वर्ब आती है वो हमेशा पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार आती है, यानी कि यहाँ पर आपको अनुज के अनुसार क्या है वर्ब यूज करनी पड़ेगी। तो ऐसे भी मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा आगे जब हमारा नेक्स्ट सेशन होगा, और आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछा भी जाता है। तो इस वाली एंड नोट के साथ दो सब्जेक्ट ये जोड़ता है, दो सब्जेक्ट कौन से हो गए हमारे, एक तो his students हो गया और एक क्या हो गया अनुज हो गया। लेकिन इस कंडीशन में जो आपकी वर्ब आएगी वो अनुज के अनुसार आएगी। तो क्या हो गया यहाँ पर, अनुज कैसा है, ये हमारा सिंगुलर है, तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज थोड़ी समझ के चलिएगा, आगे ऐसे क्वेश्चन मैं कराऊंगा पहली बात तो आपको, तो ये तो मैंने आपको ऐसी एक रेफरेंस के लिए दे दिया। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है किसी के साथ, तो मतलब किसी कंडीशन में तो आपकी जो वर्ब आएगी वो पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार आएगी, किसी में आएगी पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार, ठीक है। तो आइदर और नाइदर नोर वाली कंडीशन में क्या है, वर्ब हमेशा पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार आती है। चलिए इस सेशन को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा और इस सेशन को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और नोटिफिकेशन नहीं आएगा मुझे पक्का पता है, अगर आ जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन नहीं आता है तो आप बिल्कुल चैनल पर विजिट करके वीडियोस को ध्यान से देखिए, ठीक है। चलिए इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं, धन्यवाद।